Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे transformer के बारे में। आपने अपने घरों के पास ऐसे transformer जरूर देखे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर ये दो transformer पड़े हैं। ये transformer देखने को थोड़ा बड़ा लग रहा है और ये transformer देखने को थोड़ा छोटा लग रहा है। ये छोटा और बड़ा इसलिए है क्योंकि जो ये बड़ा transformer है ये तिरसठ KVA का transformer है, जबकि जो ये दूसरा छोटा transformer है ये भी 25 KVA का transformer है। तो दोनों की capacity अलग अलग है। 25 KVA छोटी capacity है इसलिए ये छोटा transformer है साइज में, और तिरसठ बड़ी capacity है तो ये बड़ा transformer है साइज में। अब मैं आपको एक 100 KVA का transformer भी दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो, ये एक 100 KVA का transformer है जो कि साइज में तिरसठ KVA और 25 KVA के transformer से बड़ा है। ठीक है दोस्तों, अब इसके पीछे एक और 25 KVA का transformer पड़ा है, तो आप दोनों को देख सकते हो, दोनों के साइज में कितना डिफरेंस है। तो इजीली बंदा देखकर भी पता कर सकता है कि ये transformer कम capacity का है या ज़्यादा capacity का। अब जो ये तीसरा transformer दिख रहा है ये भी 100 KVA का transformer है। और दोस्तों, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो transformer की capacity चाहे जितनी भी हो, इनके डिज़ाइन में डिफरेंस आता है। मतलब डिज़ाइन अलग अलग होगा, बट जो इसका काम है वो सेम ही रहेगा। अब हमें पता है, जैसे कि ये खंबे पर transformer लगा है, ये भी 100 KVA का transformer है। ठीक है, अब इसी transformer के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। जो ये खंबे पर transformer लगा है, इसको ऊपर से 11 केवी आ रही है। ठीक है जी, तो 11 केवी आ रही है तो ये 11 केवी को स्टेप डाउन करता है 440 वोल्ट में। ठीक है, अब इसको step down transformer भी कहा जाता है और distribution transformer भी कहा जाता है। distribution transformer इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये transformer हम डिस्ट्रीब्यूशन एरिया में यूज करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि पावर हाउस से बिजली आती है, उसके बाद फिर पावर ट्रांसमिशन लाइन से हमारे घरों तक पहुंचती है। और जो ये पावर ट्रांसमिशन लाइन है जो कि 11000 वोल्ट है, ठीक है, इसके बाद ये इस वोल्टेज को 440 वोल्ट में कन्वर्ट करेगा और वो 440 वोल्ट हमारे घरों में जाती है एलटी लाइन के द्वारा। ठीक है दोस्तों, इसलिए इसे इसे distribution transformer कहा जाता है क्योंकि ये बिजली को आगे डिस्ट्रीब्यूट करता है। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम इसके अलग अलग पार्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हो, ये जो एक transformer है, तो सबसे ऊपर से शुरू करते हैं हम। तो आपको यहाँ पर एक टैंक दिखाई दे रहा है। ठीक है दोस्तों, ये एक टैंक है। ठीक है जी, इसमें क्या होता है, ये कंजर्वेटर टैंक है, इसका नाम कंजर्वेटर टैंक होता है। इसमें transformer oil डाला जाता है। ठीक है जी, transformer oil इस पाइप के द्वारा, जैसे कि आप देखोगे ये नीचे एक पाइप है, इस पाइप के द्वारा इसकी ट्रांसफार्मर की बॉडी में जाता है, ठीक है जी। तो जो हमें transformer oil होता है इसके मिनिमम हाफ लेवल तक भरना होता है, ठीक है जी। अब आप इसके ऊपर एक पाइप देखोगे तो ये ये पाइप है, यहाँ पर लगता है breather, ठीक है दोस्तों। अब उस breather में इस टाइम इस पे breather नहीं लगाया गया है। अब इस breather में क्या होता है, silica gel लगाया जाता है। silica gel लगाने से क्या होता है कि अगर मान लीजिए transformer oil में मॉइस्चर आता है तो वो मॉइस्चर को सोख लेता है और जो transformer oil होता है उसको मॉइस्चर फ्री कर देता है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद आप देखोगे तो ये हमारे एच टी बुश रोड हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये एच टी बुश रोड है और इसके ऊपर जैसे आप ये देखो ये आर की हॉर्न है, ठीक है दोस्तों। इसका काम क्या होता है आर की हॉर्न का, अगर मान लीजिए ऊपर से लाइटनिंग होती है, जब बिजल जैसे बोलते हैं बिजली पड़ती है, आसमानी बिजली, तो क्या होगा, वो इससे टकरा के इसको सेव कर लेगी, मतलब इसको टकराएगी और अर्थ हो जाएगी, ठीक है। और हमारे जो transformer है वो सेफ रह जाएगा। इसकी जो शेप भी होती है, आप जैसे देखोगे एच टी बुश रोड की, इसकी शेप भी इसी प्रकार से होती है कि आसमानी बिजली इस पर कोई इफेक्ट ना कर पाए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन जो बुश रोड है एच टी बुश रोड, यहाँ पर 11 केवी मतलब 11000 वोल्ट की सप्लाई कनेक्ट की जाती है, ठीक है जी। अब जो ये बुश रोड है ये अंदर इस ट्रांसफार्मर टैंक के अंदर जाते हैं, ठीक है जी। ट्रांसफार्मर की बॉडी के अंदर जाएंगे तो अंदर कॉइल्स लगी हैं, कॉइल से क्या होगा, इसे कन्वर्ट करेंगे, मतलब स्टेप डाउन करेंगे 11000 वोल्ट को 440 वोल्ट में, और फिर हमें एलटी सप्लाई मिल जाएगी। तो जैसे आप इसकी दूसरी साइड देखोगे तो यहाँ पर ये एलटी बुश रोड है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमें एक दो तीन चार बुश रोड आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो जो इसमें तीन है जो फेस हैं और जो एक होता है वो न्यूट्रल है, ठीक है दोस्तों। तो जो फेस टू फेस वोल्टेज होती है वो 440 वोल्ट होती है, बट जब हम face to neutral voltage check करेंगे तो वो हमारे पास आती है 230 वोल्ट, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से 11000 वोल्ट की जो लाइन होगी यहाँ पर कनेक्ट होगी, ठीक है दोस्तों। और फिर जो ये 440 वोल्ट निकालेगा यहाँ पर हम केबल लगाएंगे और इसको एलटी लाइन से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है जी। अब इसके बाद आप देखोगे तो ये हमारी बॉडी आ गई है ट्रांसफार्मर की, ठीक है जी। ट्रांसफार्मर की बॉडी के साथ ये जो आप साइड में देख रहे हो ये एक radiator है, ठीक है जी। अब radiator का काम होता है ट्रांसफार्मर के तेल को ठंडा करना। अब देखिए दोस्तों, जब ट्रांसफार्मर वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है तो उस प्रोसेस में क्या होता है कि हीट बड़ी ज़्यादा जनरेट होती है कॉइल्स में। तो हीट जनरेट होने के कारण जो अंदर तेल होता है वो उसको भी गर्म कर देता है, ठीक है जी। अब हमें कॉइल्स को ठंडा रखने के लिए उस transformer oil को भी ठंडा करना होगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नेचुरल प्रोसेस का यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देखोगे, अगर मान लीजिए जब ट्रांसफार्मर का तेल गर्म हो जाएगा तो जो गर्म तेल होगा वो ऊपर आ जाएगा। ऊपर आने के कारण क्या होगा, ये इसके साथ कनेक्ट है, आप देख सकते हो। तो ट्रांसफार्मर का तेल इस radiator में आ जाएगा। अब radiator में आने के कारण आप देख सकते हो वो फैल जाएगा। फैलने से और जो नेचुरल एयर है वो इस radiator में लगेगी। अब नेचुरल एयर लगने से वो तेल हमारा ठंडा हो जाएगा। ठीक है जी। अब ठंडा होने के कारण आप देखोगे ये radiator नीचे से फिर ट्रांसफार्मर की बॉडी के साथ ही कनेक्ट है, तो वो तेल नीचे इसी की बॉडी में चला जाएगा। तो इस प्रकार से नेचुरल प्रोसेस से हमारा जो transformer oil है वो ठंडा होता रहता है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि ट्रांसफार्मर की बॉडी पे ये एक वाल्व लगा है। अब इसका काम क्या होता है कि मान लीजिए हमें ट्रांसफार्मर में से तेल निकालना हो तो हम इस वाल्व को खोल के इस लेवल तक इसका तेल निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों। अब अगर मान लीजिए हमें ट्रांसफार्मर में से पूरे का पूरा टैंक खाली करना है, पूरी बॉडी में से तेल निकालना है, तो उसके लिए इसके नीचे एक वाल्व लगा है। जैसे कि आप देख सकते हो हम इस वाल्व को खोलकर भी सारा तेल निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से ट्रांसफार्मर के various parts होते हैं और उनका काम होता है। अब दोस्तों अगर आप इस ट्रांसफार्मर को देखोगे तो ये ट्रांसफार्मर इस वाले ट्रांसफार्मर से थोड़ा अलग है, मतलब इसका डिज़ाइन अलग है। अब इसके ऊपर ना तो कोई कंजर्वेटर टैंक है जैसे कि इस ट्रांसफार्मर के ऊपर है। ठीक है दोस्तों, जबकि काम ये भी सेम ही करता है। अब दोस्तों इसमें कंजर्वेटर टैंक इसलिए नहीं लगाया गया है क्योंकि ये इसका डिज़ाइन है, डिज़ाइन अलग-अलग हो सकते हैं, बट जो ट्रांसफार्मर का काम है वो सेम ही रहता है। ठीक है दोस्तों। अब वैसे भी ये छोटी कैपेसिटी का ट्रांसफार्मर है, ये एक 25 KVA का ट्रांसफार्मर है, तो इसमें ज़्यादा हीट जनरेट नहीं होती, इसलिए इसके ऊपर कंजर्वेटर टैंक नहीं लगाया गया है। जबकि बाकी सारी की सारी चीज़ें सेम है। आप देख सकते हो ये इसके एच टी बुश रोड हैं और इस साइड इसके एल टी बुश रोड है और ये इसका radiator आ गया। ठीक है, और इस पॉइंट पर इसका breather लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो आप देखोगे कि दोनों के दोनों ट्रांसफार्मर में डिजाइन, ट्रांसफार्मर के डिजाइन में कितना डिफरेंस है, जबकि दोनों सेम काम करते हैं। बस फर्क इतना है, जो ये बड़े वाला ट्रांसफार्मर है तिरसठ KVA का है, मतलब इसकी कैपेसिटी तिरसठ KVA है, और जो ये छोटे वाला ट्रांसफार्मर है ये 25 KVA का ट्रांसफार्मर है। ठीक है दोस्तों, जबकि दोनों के दोनों वोल्टेज को स्टेप डाउन ही करते हैं, 11000 वोल्ट से 440 वोल्ट ही करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस प्रकार से ट्रांसफार्मर्स के various designs होते हैं और various parts काम करते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ट्रांसफार्मर के बारे में बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा। दोस्तों मैं अपनी अगली वीडियो में ट्रांसफार्मर को खोलकर इसके अंदर क्या-क्या होता है उसके बारे में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आप ऐसी वीडियोस देखना आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। Thank you guys.